हाँ तो चलिए मेरे प्यारे स्टूडेंट, आज का क्लास आप सभी प्यारे स्टूडेंट के लिए बहुत ही खास है, क्योंकि आज के क्लास में आपका लेकर आ चुके हैं बायोलॉजी जीव विज्ञान का जो है वायरल प्रश्न, जो आपको एक फरवरी को सीधा परीक्षा में देखने को मिलेगा। तो सभी प्यारे स्टूडेंट इस क्लास को अच्छे से देखिएगा और हर एक क्वेश्चन मेरे साथ साथ याद करने की कोशिश जरूर कीजिएगा। अगर एक फरवरी को धमाल मचाना है तो इस क्लास को अच्छे से देख लीजिएगा और हर एक क्वेश्चन मेरे साथ साथ याद करने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। कोई भी स्टूडेंट को क्लास मिस करके नहीं जाना है, एक फरवरी को धमाल मचाना है तो इस क्लास को अच्छे से देखना है, ठीक है। तो चलिए मेरे प्यारे स्टूडेंट, क्लास को हम लोग बिना टाइम विलंब किए, बिना टाइम को वेस्ट किए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए मेरे प्यारे स्टूडेंट, और वीडियो को अगर अपने दोस्तों में शेयर नहीं किया है तो अपने दोस्तों को भी शेयर जरूर करें, ताकि आपके दोस्त भी एक फरवरी को धमाल मचा सके, ठीक है। तो चलिए मेरे प्यारे स्टूडेंट, हम लोग क्लास शुरू करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन में आ चुका है, तो सभी student comment box live chat में आंसर देते रहिएगा। ऐसा आंसर दीजिए ताकि पता चले कि आप लोग एक फरवरी का यानी एग्जाम दे रहे हैं, ठीक है। तो आंसर लगाना नहीं भूलिएगा, कमेंट बॉक्स लाइव चैट कहीं पर भी हो, ठीक है। तो तो चलिए देखिए, पहला क्वेश्चन आपको जो पूछा गया है कि ऑस्ट्रेलिया के शिशुधानी प्राणियों के अनुकूली विकिरण इनमें से किसका उदाहरण है। तो प्यारे बच्चों याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको गलती करके नहीं आना एग्जाम में। अभिसारी क्रम विकास होगा, ठीक है, अभिसारी क्रम विकास का उदाहरण होता है ऑस्ट्रेलिया के शिशुधानी प्राणी। नेक्स्ट चलते हैं दूसरा नंबर, इक्कीसवें गुणसूत्र के ट्राइसोमी से कौन सी अनुवांशिक बीमारी होती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, गलती करके नहीं आइएगा। डाउन सिंड्रोम होता है। इक्कीसवें गुणसूत्र के ट्राइसोमी से कौन सी अनुवांशिक बीमारी होती है, तो डाउन सिंड्रोम। नेक्स्ट चलते हैं तीसरा नंबर, तीसरा आपके स्क्रीन में देखिए, ये बड़ा क्वेश्चन है, यहीं पर आपको बता देते हैं, ठीक है, मैनेज कर लीजिएगा आप लोग। एक सामान्य दृष्टि वाली महिला जिसके पिता वर्णांध है, उसकी शादी एक सामान्य दृष्टि वाले पुरुष से होती है, तब उसके होने वाले पुत्र एवं पुत्री में वर्णांधता की संभावना इनमें से कौन होगी, तो आपको याद रखना है पच्चीस परसेंट वर्णांधता पुत्र एवं लक्षण प्रारूपी सभी साधारण दृष्टि वाली पुत्री होगी। राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं चार नंबर, चार आपके स्क्रीन में, प्रतिजैविक प्रतिरोधी जीवाणु का प्रादुर्भाव इनमें से किसका उदाहरण है, तो आपको याद रखना है मेरे प्यारे स्टूडेंट, प्रतिजैविक प्रतिरोधी जीवाणु का प्रादुर्भाव उदाहरण है एडेप्टिव रेडिएशन का, अनुकूली विकिरण का। राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं फाइव नंबर, सुकेंद्रिकियों में T R N A, five S R N A और एस एस आर एन ए अनुलेखन में इनमें से कौन सा अंतर्ग्रस्त है, तो आपको याद रखना R N A polymerase third जो है वो अंतर्ग्रस्त होता है। नेक्स्ट चलते हैं सिक्स नंबर, एक बालक का रुधिर वर्ग ओ है, ठीक है, तथा उसके पिता का रुधिर वर्ग बी है, तो उसके पिता का जीन पर आरोप इनमें से क्या, क्या होगा, तो आपको याद रखना आई ओ आई बी होगा। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी होना चाहिए, यहाँ पर आई ओ होना चाहिए, ठीक है, मैनेज कर लीजिएगा मेरे प्यारे स्टूडेंट। नेक्स्ट चलते हैं सेवन नंबर, फ्लेवर सेवर इनमें से क्या है, तो फ्लेवर सेवर का बात आए तो परजीवी टमाटर फ्लेवर सेवर होता है। आपको एग्जाम में गलती करके नहीं आना है, ठीक है, तेजी में चलते हैं ताकि आप लोग का टाइम वेस्ट ना हो।
और भी क्लासेस कर सको। प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस डीएनए के एक विशेष शाख अनुक्रम को पहचानते हैं तो वो कौन? तो वो पैलिंड्रोमिक न्यूक्लियोटाइड अणुओं को। राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं। नाइन नंबर, किसी भी जीन की अभिव्यक्ति इनमें से किसके द्वारा संपादित होती है? तो आपको याद रखना है, कोई भी जीन की अभिव्यक्ति जो संपादित होती है आरएनएआई और एंटीसेंस आरएनए के द्वारा संपादित होती है। राइट आंसर सी हो जाएगा मेरे प्यारे स्टूडेंट। नेक्स्ट चलते हैं टेन नंबर, सर्वप्रथम क्लिनिकल जीन चिकित्सा का उपयोग किसके लिए किया गया था? तो देखिए, what was clinical gene therapy first used for adenosine deaminase की कमी। राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं eleven number, G double A T C यानी गाट किस प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस का अभिज्ञान स्थान है? तो आपको याद रखना इको आर फ़र्स्ट का अभिज्ञान स्थान होता है। नेक्स्ट चलते हैं बारह नंबर, सर्वप्रथम निर्मित परजीवी गाय का नाम इनमें से कौन था? तो देखिए सर्वप्रथम निर्मित परजीवी गाय का नाम जो था रोजी था मेरे प्यारे स्टूडेंट। नेक्स्ट चलते हैं तेरह नंबर, हर एक क्वेश्चन याद कर लीजिएगा। इनमें से कौन सा नियमित जोड़ा तंबाकू के पौधों की जड़ों को संक्रमित करता है? तो तंबाकू के पौधों की जड़ों को जो संक्रमित करता है बेसिलस थुरिंजिएंसिस करता है, यानी जिसको हम लोग बीटी बोलते हैं। राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं चौदह नंबर, चौदह आपके स्क्रीन में, आणविक तकनीक जिसमें किसी भी स्थित जीन की अनेकों प्रति इनविट्रो संश्लेषित की जा सकती है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? तो उसे जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस कहते हैं। राइट आंसर सी होगा। जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस आपको टू मार्क्स में पूछ सकता है, ठीक है, कि जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस किसे कहते हैं, तो आपको याद रखना है आणविक तकनीक जिसमें किसी भी इच्छित जीन की अनेकों प्रति इनविट्रो संश्लेषित करना किया जाता है उसे ही जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस कहते हैं। नेक्स्ट चलते हैं पंद्रह नंबर, जीवाणु की कोशिका भित्ति को तोड़कर उसके डीएनए एवं अन्य विरत जैव अणुओं को मुक्त करने हेतु इनमें से कौन सा एंजाइम प्रयुक्त होता है? तो वो एंजाइम प्रयुक्त होता है लाइसोजाइम। राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं सोलह नंबर, इनमें से कौन सा प्रतिरक्षा रोग का उदाहरण है? बताएँगे मेरे प्यारे स्टूडेंट। ऑटो यानी इम्यून डिजीज जो है इनमें से कौन है? तो वो है rheumatoid arthritis. Right answer B हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं सत्रह नंबर, तंबाकू के सेवन से शरीर में कौन सा उपापचयी परिवर्तन शीघ्र परिलक्षित होता है? तो देखिए कोई तंबाकू का सेवन करता है तो उसके शरीर में कौन सा उपापचयी परिवर्तन शीघ्र परिलक्षित होता है? तो आपको याद रखना है अधिवृक्क ग्रंथि के उद्दीपन से कैटेकोलेमिन का रक्त का स्राव, व्यक्ति के रक्तचाप तथा हृदय स्पंदन की दर में एकाएक वृद्धि, ये दोनों होता है। राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं अठारह नंबर, उच्च पैदावार एवं रोग प्रतिरोधी सोनालिका एवं कल्याण सोना किसकी किस्म है? तो देखिए सोनालिका और कल्याण सोना जो किस्म होता है वो गेहूँ का होता है मेरे प्यारे स्टूडेंट। राइट आंसर बी हो जाएगा। और धान की बात करें तो धान होता है जया और रत्ना, इनका जो है प्रोन्नत किस्म का नाम, ठीक है, ये भी याद रखना है। नेक्स्ट चलते हैं उन्नीस नंबर, उन्नीस आपके स्क्रीन में, इनमें से कौन एक जैव खाद नहीं है? ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर कौन नहीं है? तो आपको याद रखना है बीटी नहीं है, जिसका पूरा नाम है यानी बेसिलस थुरिंजेसिस। नेक्स्ट चलते हैं ट्वेंटी नंबर, वैसे जीवाणुओं के समूह जो फफूंदी के तंतुओं से जुड़कर जाल जैसी संरचना बनाती है कहलाते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्लक्स। वैसे जीवाणु के समूह जो फफूंदी के तंतुओं से जुड़कर जाल जैसी संरचना बनाते हैं तो उसे फ्लॉक्स कहते हैं। और हाँ मेरे प्यारे स्टूडेंट, अगर वीडियो को लाइक करके शेयर नहीं किए तो प्लीज शेयर जरूर करें। प्रोबायोटिक्स क्या है, यानी व्हाट आर प्रोबायोटिक्स, तो आपको याद रखना है एक नई किस्म का भोजन एलर्जन होता है। राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं ट्वेंटी टू नंबर, बीटी द्वारा यानी स्रावित आविष प्रोटीन इनमें से कौन है, तो बेसिलस थुरिंजेसिस द्वारा स्रावित आविष प्रोटीन जो है इनमें से कौन होगा मेरे प्यारे स्टूडेंट, तो आपको याद रखना है क्राई प्रोटीन होगा। राइट आंसर सी। नेक्स्ट चलते हैं ट्वेंटी थ्री नंबर, इनमें से पश्च विषाणु कौन है, इनमें से पश्च विषाणु कौन होगा, तो वो एच आई वी होता है, जिसका पूरा नाम है यानी human immuno deficiency virus. Right answer A हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं ट्वेंटी फोर नंबर, इनमें से कौन सी बीमारी प्रतिऊर्जक द्वारा उत्पन्न होता है, तो प्रतिऊर्जक द्वारा उत्पन्न जो होता है वो हेजवर होता है, यानी एलर्जन के कारण कौन सा बीमारी होता है, तो वो जो है हेजवर होता है। नेक्स्ट चलते हैं ट्वेंटी फाइव नंबर, प्रकाश रासायनिक धूमकोरा इनमें से किससे बनता है, तो प्रकाश रासायनिक धूम यानी धूमकोरा जो बनता है इनमें से किससे, तो ओजोन पेन और NO2 से बनता है। नहीं, इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए, SO2 pen और धुआं ना, इसका right answer option number A होना चाहिए। प्रकाश रासायनिक यानी क्या है कि photochemical smoke, sorry ozone pen और NO2 होगा, ठीक है, राइट आंसर बी होगा, सॉरी यहाँ फोटोकेमिकल स्मोक है, ठीक है, राइट आंसर बी होगा। नेक्स्ट चलते हैं ट्वेंटी सिक्स नंबर, मनुष्य में हिम अंधता का मुख्य कारण है, मनुष्य में हिम अंधता का मुख्य कारण क्या होगा, तो वो यूवी बीटा किरण का अवशोषण यानी अल्ट्रावायलेट किरण का जो है अवशोषण। नेक्स्ट चलते हैं ट्वेंटी सेवन नंबर, वायुमंडल के निचले भाग से शिखर तक वायु स्तंभ में ओजोन की मोटाई किस इकाई से मापी जाती है, तो ओजोन की यानी मोटाई जो मापते हैं डॉप्सन इकाई द्वारा मापा जाता है, राइट आंसर ए होगा। नेक्स्ट चलते हैं ट्वेंटी एट, विश्व में पाए जाने वाले जैव विविधता हॉटस्पॉट की संख्या कितनी होती है, तो थर्टी फोर होती है विश्व में पाए जाने वाले हॉटस्पॉट की संख्या। नेक्स्ट चलते हैं, इनमें से कौन सी ग्रीन हाउस गैस है, इनमें से ग्रीन हाउस गैस कौन है, तो मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड और क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये तीनों जो है ग्रीन हाउस गैस होते हैं। राइट आंसर डी हो जाएगा इनमें से सभी। नेक्स्ट चलते हैं थर्टी नंबर, इनमें से कौन सी गलत जोड़ी है, तो इनमें से गलत जोड़ी का बात आए तो थायमिन और यूरेसिल होता है, ठीक है, थायमिन इक्वल टू यूरेसिल, ये दोनों जो है गलत है। नेक्स्ट चलते हैं थर्टी वन नंबर, थर्टी वन आपके स्क्रीन में, मृदा में नाइट्रोजन स्थिरीकरण हेतु हम किसका प्रयोग कर सकते हैं, यानी what can we use for nitrogen fixation in soil, तो आपको याद रखना है नील हरित बैक्टीरिया का, राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं थर्टी टू नंबर, एमपीआर।
जीन किसमें प्रतिरोधक क्षमता विकसित करने हेतु उत्तरदायी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो आपको याद रखना है, प्रतिजैविक में विकसित होने के लिए उत्तरदायी है। नेक्स्ट चलते हैं थर्टी थ्री, ड्रायोपिथिकस इनमें किसके अधिक समान होता है? तो ड्रायोपिथिकस एप के समान होता है, रामापिथिकस मनुष्य बंदर के समान होता है। थर्टी फोर, कुछ रोगों की शीघ्र एवं सही पहचान करने हेतु हम किसका प्रयोग करते हैं? तो देखिए कुछ रोगों की शीघ्र एवं सही पहचान करने हेतु हम लोग एलिसा का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट चलते हैं थर्टी फाइव नंबर, बाहरी डीएनए को मेजबान कोशिका में लाने हेतु किसका प्रयोग कर सकते हैं? तो बाहरी डीएनए को मेजबान कोशिका में लाने हेतु जीनगन माइक्रोपिपेट का उपयोग करते हैं। राइट आंसर सी हो जाएगा, ए और बी दोनों। नेक्स्ट चलते हैं, जैव रिएक्टर अनुकूलतम परिस्थिति में क्या निर्माण होता है? तो जैव रिएक्टर अनुकूलतम परिस्थिति में हम लोग निर्माण करते हैं उत्पादक, जीव और माध्यम, ये तीनों का। राइट आंसर डी होना चाहिए इनमें से सभी। नेक्स्ट चलते हैं थर्टी सेवन नंबर, पादपों में एम्फीबियन उभयस्थानी किससे संबंधित है? तो पादपों में एम्फीबियन उभयस्थानी ब्रायोफाइट से संबंधित है। राइट आंसर बी हो जाएगा। चरम समुदाय किस क्षेत्र में पाया जाता है? यानी एक्सट्रीम कम्युनिटी फाउंड जो है वो कहाँ पाया जाता है? तो वो जो है संतुलित क्षेत्र में पाया जाता है। राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं थर्टी नाइन नंबर, रिस्ट्रिक्शन एंजाइम जाने जाते हैं, आर ई जो जाने जाते हैं वो किस नाम से? तो आपको याद रखना है किस काम से, तो आणविक कैंची के रूप में। नेक्स्ट चलते हैं, यूरेसिल किससे संबंधित है? तो यूरेसिल जो है आरएनए से संबंधित है और डीएनए से थाइमिन संबंधित है, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट चलते हैं फोर्टी वन नंबर, ताइचुंग इनमें से किसका किस्म है? तो ताइचुंग जो है वो गेहूं की किस्म होता है। राइट आंसर बी हो जाएगा। कल्याण सोना, सोनोरा, ये सब गेहूं का होता है। ड्रायोपिथिकस इनमें किसके अधिक समान होता है? तो वो एप के समान होता है। और रामापिथिकस बंदर और कप यानी कपि मानव के समान होता है। परिपक्व शुक्राणु के शीर्ष पर एक टोपी नुमा संरचना पाई जाती है, उसे क्या कहते हैं? तो उसे एक्रोसोम कहते हैं। राइट आंसर ए हो जाएगा। और एक्रोसोम का निर्माण किससे होता है? तो गोल्जी बॉडी से होता है, जिसको हम लोग हिंदी में कहते हैं गाल्जी काय। नेक्स्ट चलते हैं फोर्टी फोर नंबर, ऐच्छिक जीन के बहुलीकरण हेतु हम किसका प्रयोग करते हैं? तो ऐच्छिक जीन के बहुलीकरण हेतु हम लोग पीसीआर का प्रयोग करते हैं। राइट आंसर बी हो जाएगा। 45 नंबर, कार्बनिक जैविक विकास से पूर्व रासायनिक विकास हुआ था, इसकी अवधारणा किसके द्वारा दी गई थी? देखिए कार्बनिक विकास जैव विकास से पूर्व रासायनिक विकास हुआ था, इसकी अवधारणा किसके द्वारा दी गई थी? ओपेरन तथा होल्डेन साहब के द्वारा। राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं मेरे प्यारे स्टूडेंट फोर्टी नंबर, ट्रांसजेनिक चूहों का प्रयोग किसके लिए कर सकते हैं? तो ट्रांसजेनिक मूसों का जो प्रयोग करते हैं वैक्सीन की सुरक्षात्मक जांच के हेतु। नेक्स्ट चलते हैं 47 नंबर, अफीम किससे प्राप्त होता है? तो अफीम प्राप्त होता है पेपावर सेमनीफेरम से। राइट आंसर ए हो जाएगा। और कोकीन की बात करें तो कोकीन किससे प्राप्त होता है? तो वो एरिथ्रोजाइलम कोका से प्राप्त होता है। नेक्स्ट चलते हैं मेरे प्यारे स्टूडेंट 48 नंबर, क्षय रोग का संक्रमण जो है हेतु मुख्यतः किसके द्वारा होता है? तो क्षय रोग का संक्रमण हवा के द्वारा होता है, ट्यूबरकुलोसिस जिसको टीबी बोलते हैं ना, वही रोग जो है हवा के द्वारा संक्रमण होता है। नेक्स्ट चलते हैं 49 नंबर, आरएनएआई का प्रयोग रोगाणुओं को नियंत्रित करने हेतु किस पौधे में किया जाता है? तो आरएनएआई का प्रयोग रोगाणुओं को नियंत्रित करने हेतु जो किया जाता है तंबाकू के पौधों को नियंत्रित करने के लिए। राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं fifty number, sickle cell anaemia किस प्रकार का रोग है? तो सिकल सेल एनीमिया ऑटोसोम संबंधी रोग है। राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं 51 नंबर, ईस्ट में प्रजनन मुख्यतः किसके माध्यम से होता है? तो ईस्ट में प्रजनन मुख्यतः जो है मुकुलन के द्वारा होता है। राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं 52, युग्मक सामान्यतः किस प्रकार के होते हैं? तो वो हैप्लॉइड प्रकार के होते हैं, यानी एक गुणक होता है। राइट आंसर ए हो जाएगा मेरे प्यारे स्टूडेंट। सभी स्टूडेंट आंसर लगाइएगा, ठीक है। हर एक क्वेश्चन याद कर लीजिएगा जैसे भी हो। एक फरवरी को धमाल मचाना है तो आप लोग इन क्वेश्चनों को रट कर जाइएगा मेरे प्यारे स्टूडेंट, ठीक है। पादपों में एम्फीबियन उभयस्थानी किससे संबंधित है? तो ब्रायोफाइट से संबंधित है। नेक्स्ट चलते हैं, एस एल मिलर किससे संबंधित है? तो एस एल मिलर संबंधित है जीवन की उत्पत्ति एवं विकास से। राइट आंसर ए हो जाएगा। 55 नंबर, वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए मेरे प्यारे स्टूडेंट, और अपने सभी यार दोस्तों के साथ शेयर करने की कोशिश करें। गर्भाशय किससे संबंधित है? तो मादा स्त्री जनन तंत्र से। नेक्स्ट चलते हैं, ब्रीबरी का संबंध किससे है? तो ब्रीबरी का संबंध जो है सेक्रोमाइसिस से है। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं 57 नंबर, लेक ओपेरोन किसका प्रतिनिधित्व है? तो लेक ओपेरोन दमनकारी जीन क्रियाविधि का प्रतिनिधित्व है। राइट आंसर बी हो जाएगा। 58, डीएनए सांचे पर आरएनए के निर्माण को क्या कहते हैं? तो डीएनए सांचे पर आरएनए के निर्माण को ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। राइट आंसर बी हो जाएगा। और यहीं पर बात करें तो आरएनए से प्रोटीन बनने की प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं? तो ट्रांसलेशन कहते हैं। ये भी याद रखिएगा मेरे प्यारे स्टूडेंट। नेक्स्ट चलते हैं 59 नंबर, ताइचुंग इनमें से किसकी किस्म है? तो ताइचुंग किस्म है किसकी? तो गेहूं की। राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं, चरम समुदाय किस क्षेत्र में पाया जाता है? संतुलित क्षेत्र में। नेक्स्ट चलते हैं 61 नंबर, किसी खास समय एवं स्थान में किसी खास आबादी की मृत्यु की संख्या को क्या कहते हैं? मोर्टेलिटी कहते हैं। राइट आंसर बी हो जाएगा। 62, वेलिसनेरिया के पुष्प है, तो वेलिसनेरिया के पुष्प जल परागित होते हैं। नेक्स्ट चलते हैं 63 नंबर, रिस्ट्रिक्शन एंजाइम जाने जाते हैं, तो रिस्ट्रिक्शन एंजाइम जो है आणविक कैंची के रूप में जाने जाते हैं। कराई आई बी आई ए बी जो है किसे नियंत्रित करता है? तो कराई आई ए बी जो है नियंत्रित करता है कर्ण छेदक को। राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं 65 नंबर, प्रकाश रासायनिक धूमकोरा धुंध में निम्नलिखित में से क्या नहीं पाया था? तो उसमें पेन नहीं पाया था। राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं 66 नंबर, इनमें प्रारंभ कोड कौन है, यानी स्टार्ट कोडोन कौन है? तो A U G and G U G जो है वो स्टार्ट कोडोन होता है। राइट आंसर बी हो जाएगा। यहीं पर बात करें समापन कोडोन की, तो समापन कोडोन होता है यू ए ए और यू ए जी और यू जी ए, ये सब क्या होता है? तो स्टॉप कोडोन होता है, समापन कोडोन होता है। नेक्स्ट चलते हैं 67 नंबर, जल में ई कोलाई की अधिकता किसकी सूचक है? जल में ई कोलाई की अधिकता जो है वो किसकी सूचक है? तो वाहित मल जल प्रदूषण की। राइट आंसर सी हो जाएगा। 68, नीलहरित यानी शैवाल, नीलहरित शैवाल किस खेत के लिए उपयोगी जैव उर्वरक है? तो नीलहरित शैवाल जो है यानी ब्लू ग्रीन एल्गी जो है वो चावल की खेत यानी धान की खेत के लिए उपयोगी जैव उर्वरक है। राइट आंसर डी हो जाएगा। 69, वायरस निम्नांकित किस बीमारी का रोगजनक है? रेट्रोवायरस जो है इनमें से कौन से बीमारी का रोगजनक है? तो वो एड्स का। राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं सेवेंटी नंबर, आज का लास्ट क्वेश्चन, निम्नांकित में कौन कैंसर कोशिका है? तो कैंसर कोशिका हेला कोशिका होता है। Which of the following is a cancer cell? HeLa cell. Right answer B हो जाएगा मेरे प्यारे स्टूडेंट। तो चलिए आज का क्लास हम लोग का यहीं तक कंप्लीट हो रहा है। क्लास अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कीजिएगा और सत्तर में कितना सही हुआ आप लोग जरूर बताइएगा और आप लोग एक फरवरी को धमाल मचाइएगा इंशाअल्लाह। ठीक है मेरे प्यारे स्टूडेंट, तो चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching.